हेलो एवरिवन आम अकाश गोर और विलकम बैक तो यूर इंडियन मेडिकल लेक्टर फिर से आप लोग के लिए नए टोपिक लिक कर रहा हूं सारे किसी भी मेडिकल प्रेइस से पिलोग करते हैं सारे टोपिक मेरे चैनल पर आपको हिंदी प्लस इंग्लिश विट नोट वें चैसल करता हो यहार मैं आज का वीडियो बोलना चाहता है, कि Maleria Perasite जो होता है, ब्लड panel का एक type होता है, ब्लड का पेडसाई्ट, ब्लड मतलब यहन्य की ब्लड में infection करे, जो कि एनाफ्यलीं mosquito होती है, मक्ष्छनी, female मच्छर होती है, उसके दोर्ण फैलता है मलेरिया ब्लड का पेडसाइ Casey होता है यह female anaphilia mosquito के द्वारा फेलता है mosquito मतलब एक मच्छर नहीं होती female प्रजाती की होती है उसके थुरू यह transfer होता है उसके थुरू यह फेलता है next देखिए this is sporing it produces sporozoid sporozoid को बोलना चाता है यह parasite spores बनाता है spores का मतलब यह छोटे-छोटे काणों को हम spores के नाम से जानते spores बनाता है इन्हे sporozoid भी कहते है और sporozoa के नाम से भी इन्हें जाना जाता है तो याद रखने जो malaria parasite है sporing parasite होता है कुछ important point है phylum इसका क्या phylum होता है इसका epicoamplex epicoamplex इसका phylum यह important line है याद रखने यह exam में पूछ जाएगी class क्या होती है sporozoa यह जो कौन सी class से ब्लोंग करते है sporozoa से order क्या होता है hemo देखो hemo का मतलब होता है blood simply यह blood में effect करता है इसलिए हम इसे hemopodia बोलते है hemopodia का मतलब ही होता है hemospodia hemospodia का मतलब होता है यह blood में effect करता है इसलिए hemospodia के नाम से जाना जाता है और genus होती है इसकी plasmodium याद रखना यह 4.5. जो है बहुत important है कि इसकी phylum होती है epicomplex class होती sporozoa order होता है hemospodia और genus होती है phylum sorry genus होती है इसकी plasmodium ठीक है तो यह 4. पोइंट बहुत important है आप लोग अच्छे से screenshot ले लो फिर इसमें लिख लेना एक बार screenshot ले लो जल्दी ठीक है अब आपको Hindi प्लस English दोनों लेंगमेज में नोट्स मेल रहे हैं मैं excited रहा हूँ आप स्क्रीन शूट ले रहे हो स्पोर्स में कौन कौन से स्पोरोजोईट और स्पोरोजोईट को हम लोग स्पोरोजोवा के नाम से भी जानते हैं तो याद रखिएगा यह important point और फाइलम क्या होता है इसका फाइलम होता है epic complex class कौन से होती है स्पोरोज होआ order कौन से होता है प्लाजमोडियम वाइवेक्स this species can see in Asia North Africa and Central South America इसमें बतायागा है कि यह species जो है कहां मिलती है malaria की यह species प्लाजमोडियम वाइवेक्स कहां मिलती है यह परजाती Asia North America Central South America में देखी जाती है ठीक है इसकी जो दूसरी species Plasmodium falciferum Plasmodium falciferum special species होती है rapidly separate होती है rapidly मतलब बहुत जल्दी जल्दी एक जन्हें से दूसरे जन्हें में फैल जाती है It is mainly seen in South Asia Southeast in India दोको falciferum जो होती है Southeast में देखी जाती है South Asia में देखी जा सकती है और इंडिया के अंदर species होती है Plasmodium falciferum बहुत जल्दी separate होती है आपने देखा कि malaria चला तो malaria का रश हो जाता पूरे शहर में malaria होती है हर घर में malaria देखने मिलता आपको ठीक है क्योंकि जो anaphilia mosquito bite करती है दूसरे को काटती infected cycle चलती रहती मैं आपको cycle आगे बताऊंगा यह प्रजाती बहुत जल्दी फेलती है यह प्रजाती South Asia और India में देखी जाती है कौनजी Plasmodium falciferum Plasmodium malaria देखो Plasmodium malaria का होती है this special can see everywhere जो Plasmodium malaria होता है यह everywhere मतलब हर जगा पे देखा जा सकता है but it is not seen in Africa बहुत ही जादा कम देखा जाता है अफरीका के अंदर में बहुत ही कम देखी गई है यह प्रजाती सभी जगा देखी गई है पर यह अफरीका के अंदर यह प्रजाती नहीं देखी जाती अफरीका में यह नहीं मिलेगी ठीक है नेक्शी जाती है Plasmodium ovale Plasmodium ovale क्या होता है It is seen in West Africa यह वेस्ट अफरीका में मिलती है यह प्रजाती के अफरीका में पाई जाती है एक बार repeat कर देता हूं मैं जो malaria का parasite है इसकी 4 species पाई गई है कौन-कौन सी Plasmodium vivax जो Plasmodium vivax है यह Central South America में देखी गई है फिर Plasmodium falchiparam यह का देखी गई है यह South East Asia में और इंडिया के अंदर मिलती है Plasmodium malaria Plasmodium malaria हर जगे देखी जा सकती है पर यह कहाँ पे नहीं मिलेगी अफरीका में नहीं मिलती है आपको ठीक है इसके बाद दूसरी चीज़ इसमें प्लासmodium oval जो होती है यह भी जो होती है वेस्ट अफरीका में ही देखी जाती है एक बाद इसका स्क्रीन शूट ले लो छीक है आपने इसका स्क्रीन शूट लिया अब आगी पढ़ता हूं मैं यह से अब देखो वेक्टर मतलब कौन सा वेक्टर किसके तरू ट्रांसफर होती है अब भी बताया मैंने कि जो एनाफिलिया मॉस्कीटो होती है एनाफिलिया मॉस्कीटो के दोरा यह फेलती है मच्छर होती है यह मच्छर नहीं होती है यह मच्छर के दोरा हमें यह डिसीज फेलती है फीमेल होती है मेल कभी भी मलीरिया नहीं फेलाता केबल जो female होती है female ही एनाफीलिया मौस्किटो female एनाफीलिया मौस्किटो के द्वारा यह फैलता है next चीद देखिए host host का मतलब होता है कि यह किसके अंदर ग्रो करती है तो दो तरह के host पाये जाते समझिएगा यह बहुत important point आपको बता रहो हूँ host मतलब कहा कहा होता है definitive host मत जीवन काल हुए जन्म के बाद वो हमारे अंदर लेती है और जन्म लेती है वो एनाफीलिया मौस्किटो के अंदर रिप्रोड्यूस होती है उसके अंदर sexual cycle चलती है हमारे अंदर sexual cycle चलती है ठीक है मच्छर नहीं तो याद रखना definitive host एनाफीलिया मौस्किटो होती है और intermediate host human होता है यानि कि हमें दो जन्म के अंदर cycle पढ़नी है एक तो जो malaria जन्म के से लेता है दूसरी चीज वो हमारे अंदर आने के बाद कैसे बढ़ा होता है ठीक है ये दो चीज आपको समझनी है इसका भी एक screenshot ले लो vector का host का आगे बढ़ता हूं मैं या से अब देखो life cycle life cycle यानि कि उसका जीवन प्रक्रम या जीवन चक्र मतलब कि यह है कि वो कहा कहा बड़ा होता है कहा कहा ग्रोथ करवाता है का ऐसे करता है यह सारी चीजे देखना malaria parasite complete its life cycle in two stages बोलना चाहता है जो malaria parasite है ये दो stages में अपनी life cycle पू पूरे करता है कौन कौन से stage एक तो asexual phase in human के अंदर और जो sexual phase होता है वो करता है anaphilia mosquito के अंदर diagram देखो देखो यह human है इसके अंदर जो चलेगा asexual phase चलेगी और इसके अंदर reproduction नहीं होगा जबकि इसके अंदर reproduction sexual phase के अंदर reproduction पाए जाएगा मच्छर का malaria parasite का के लिए तो य asexual phase है human के अंदर और anaphilia mosquito के अंदर तो यह life cycle दोनों में चलेगी पहले हम human वाली पढ़ेंगे मनुश्यों के अंदर क्या life cycle चलेगी फिर पढ़ेंगे anaphilia mosquito के अंदर क्या life cycle चलेगी इसका भी screenshot लो फिर में थोड़ा आगे बढ़ता हूँ ठीक है अब आगे बढ़ता हूँ मैं सबसे पहले asexual phase याने की मनुश्यों के अंदर क्या होता है asexual phase occurs in human when mosquito bite then it release sporozoid in human देखो जो मच्छर नहीं होती है anaphilia mosquito उसके mouth या उसके gut के अंदर एक sporozoid पाया जाता है वो जब हमें काटेगी तो अपना खून सक करेगी हमारा blood को अंदर खाती पीती है तो उसके मूँ के द्वारा कुछ spores हमारे अंदर आ जाएगी जियो से बोलते sporozoid के form में आएगे यहाँ प्रक्रिया मनुश्यों के अंदर होती है anaphilia mosquito जब मनुश circulation में छोड़ देती है देखो डाइग्राम यह आई आपके anaphilia mosquito आपको काटने के लिए इसने जैसे ही काटा इस मच्छर ने anaphilia mosquito ने जैसे हमें बाइट किया तो देखो छोटे छोटे रिलीज होते हुए आपको दीख रहे sporozoid को छोड़ देती है ठीक है अब क्या हुआ अ और यहां पर इस्ची जोइंट में बदल जाते देखो डाइग्राम देखो वन मिट अब देखो यह डाइग्राम आपको यहां पर डाइग्राम दिख रहा होगा कि जैसे आपको इनफीलिया mosquito ने काटा तो उसने उसके अंदर से क्या रिलीज करा इस पोरो जोईट को रिली लीवर हिपटो साइट में यह जो इस्पोरो जोईट आया था यह इस्ची जोइंट बना लेता है क्या बना लेता है इस्ची जोइंट बना लेता है यह डाइग्राम बना हो है यह यह वाला जो फोम में यह इस्पोरो जोईट था धीरे धीरे मेचुर हो कि इस्ची बनाया अब आगे क्या होता है इस मीरो जोइट का है इस इस्ची जोइट आफ्टर सम टाइम ब्रस्ट एंड रिलीज इसमाल मीरो जोइट बोलना चाहता है कुछ समय के बाद यह तूट जाता है कौन इस्ची जोइट देखो बताता हूँ मैं आपको पहले जब मच्छर ने बाइट किया था तो क्या छोड़ा था इस पोरो जोइट छोड़ा था इस पोरो जोइट किस में बदल गया था इस्ची जोइट में बदल गया था यह रह इस्ची जोइट इस्ची जोइट के बाद क्या बना जोटे झोटे फोटे जाते है यह फूटजाता है तो उसके अंदर जो ग्रेन्यूट बनेते हैं हमने, उसे क्या नाम से जाना है? उसको मेने बोला है isti joint को mero joint elaborate. रप्चर isti joint जब isti joint फोटता है तब वो mero joint में बदल जाता है आप ऐसा समझ लो एक मचली का अंडा है अंडे भी दिती है मचली अंडा होता जब अंडा फोता सके उसके अंदर से कितने सारी मचली निकलती है अब इसमचले निखलती है, चोटी-चोटी-चोटी तो इसी टाइप से, क्या होता है कि जब इस्ची जोइंट फूटेगा तो छोटी-चोटी-चोटी रिलीज होते है मिरो जोइंट के फोम में बोलना जाता है इधर देखो इस्ची जोइंट आफ्टर सम टाइम ब्रस्ट एंड रिलीज इसमाल मिरो जोइंट को रिलीज करते है अब मिरो जोइंट रिलीज हुए इस मिरो जोइंट अब एक मिटिस के स्क्रीन शूट लेलो फिर आगे बढ़ूगो ठीक है ठीक है पहले मच्छर ने काट आटा मच्छर हमारे अंदर आया मच्छर सुरि मच्छर ने काटा इस स्पोर्स अपने अंदर आया यसी Sporo joint बोला स्पोर जोइंट हमारी लिवर के अंदर गया लिवर के अंदर जाने के बदे इस्ची J 했어 बना फिर जे ये j इसी joint है वो टूट गया तो क्या निकला, mirror joint निकला है अब देखो, अब क्या होता है, अब यह mirror joint बना है, this mirror joints inter into blood circulation and enter RBC, यह mirror joint जो बना है न देखो डाईगी रहाँ, यह mirror joint टूटा, अब यह mirror joint छोटे छोटे हमारे blood circulation में चले जाएगे, blood circulation में जाके हमारी RBC के अंदर enter कर जा हुआ है अब यह मीरो जोइंट रक्त परिवहन में आ जाते हैं और यह RBC कोशिकाओ के अंदर चले जाते है यह देखो डाइगरा यह मीरो जोइंट आ यह RBC के अंदर चले गए अब जो RBC के पहले जो रियक्शन चली इसे बोलते है इस से इस सैंकल को बोलते हम प्रि इरीथ्रोसाइट साइkal जाते है अब है इरु्तरोसाइटिक साइकटा यहीं मिरिस अंदर चले अब अब है तो अब बाधता हो मैं आया है आग अब देखो इनसाइप आ अ पीसी बोलने चाहता है अब अर भीसी के अंदर आपका मीरोजोइट अंदर हो चुका है अब RBC के अंदर मीरोजोइट फॉर्म अर्ली ट्रोफोजोइट इस रिंग लाएगे स्ट्क्चर देखो डाइगराम देखो पहले फिर पढ़ता हूं यह लाइन में न यह रही आपके RBC देखो मच्छर ने काटा इस पोरोजोइट छोड़ा इस पोरोजोइट लीवर में गया इस्ची जॉइंट बना इस्ची जॉइंट फिर से तूटा तो छोटे छोटे ग्रेनियूल बने जिने हमने क्या बोला इस पोरोजोइट उनको बोला अपने टेैं यही तो बन के थहां मेल जॉइंट बना इंटर और इस पोरोजोइट लिखा हो एक है रीड़ो जॉइट से कोशिकाहो को ठीक है यह गोल-गोल-गोल होती है इसलिए अर्ली ट्रोफोजोट को रिंग लाइक स्ट्क्चर भी अपन कहते है ठीक है इसका भी एक स्क्रेंशोट लो फिर आगे बढ़ता हूं मैं पूरे रिपेट कर दूँगा आपको टेंशन मतलो आगे चलके मैं आप देखो अब यह जो अर्ली ट्रोफोजोट बना था अभी एक मिट बताता हूं मैं आपको यह जो अर्ली ट्रोफोजोट बना था डाइग्राम देखो एक बार यह जो अर्ली ट्रोफोजोट बना था यह लेट ट्रोफोजोईट में बदल गया ठीक यह अर्ली ट्रोफोजोईट यह लेट ट्रोफोजोईट में बदल गया पेले छोटा सा था रिंग अब यह रिंग भर गया तो इसे मैंने लेट ट्रोफोजोईट बोला देखो इस अर्ली ट्रोफोजोईट अगें कनवर्ट आप बन जाएगा mature isti joint, mature मतलब क्या हुआ, देखो, पहले R.B. Singh अंदर mirror joint आया, फिर ring like structure बना, early trophojoid बना, early trophojoid के बाद आपका later trophojoid बना, later trophojoid के बाद आपका बनेगा mature isti joint, mature isti joint क्या होगा, यह completely mature हो जाता है, ठीक है, इसका भी एक screenshot लो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ ठीक है, अब देखो, अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, यहाँ पर आपका later trophojoid बनाता है, यह mature isti joint में convert हो गया था, यह भी एक लिखा हुआ, कि में convert हो जाता है, ठीक है, इसके बाद क्या हुआ, देखो, अभी mature isti joint है, यह mature isti joint फिर से फूटेगा, और जब यह तो इसके अंदर से फिर से छोटे-छोटे mirror joint release होंगे, देखो, this mature isti joint, breast and release, many small mirror joint and again conversion, sorry, यहाँ पर थोड़ी spelling mistake, again convert हो जाता है mirror joint के अंदर, और mirror joint के आगे, वो जो process है, वो फिर से continue हो जाती है, isti joint फिर से छोटे-छोटे mirror joint में बदल जाते है, और यही process फिर से जाल हो जात करता है, इसको फिर से, ठीक है, देखो, फिर से पूरी cycle repeat करना हो, मैं आपको, I hope कि आपको यहाँ तक दीख रहा होगा, ठीक है, अब देखो, सबसे पहले आपकी जो मॉस्कीट होती, इसने bite करा, तो इसने sporo joint को छोड़ा था, sporo joint हमारी liver के पास गये थे, liver के पास जाके, यह isti joint में बदल गये थे, यह रहा आपके isti joint, यह isti joint कुछ समय के बाद फूट जाता है, जब फूटता है तो इसके अंदर से छोटे छोटे क्या release होते है, mirror joint release होते है, तो यह mirror joint फिर आपके blood circulation में चले जाते है, blood circulation में जाने के बाद यह RBC के अंदर गुस जाते है, mirror joint, अ future student फिर से जब फूटता है, तो फिर mirror joint बनते है, फिर जो यह mirror joint बनेंगे, फिर दूसरी RBC में घुस जाएगे, तो actual में यहाँ पर process क्या चल रही है, यहाँ पर mainly process जो चली है, वो यह चली है, कि आपका जो RBC था, यह RBC में release जो हुआ था, आपके mirror joint अंदर गया, RBC तूट देता है, आपके blood की कम ही आजाती है, ठीक, इसलिए हम इसे blood parasite केते, अब देखो, अब यह जो mirror joint बने थे last में, यह mirror joint गेमेटोगोनी में बदल जाते है, कुछ mirror joint, ठीक है, this mature joint आगे बढ़ता हूं, some of mirror joints convert into gametogony, it may be male or female, यहाँ mirror joint gametogony में बदल जाते है, और यह male और female दो नहीं हो सकते है, नीचे देखो diagram में, देखो यह gametogony था, gametogony जो था, male भी था और female भी था, ठीक है, male भी हो सकते है, female भी हो सकते है, यह cycle हुई complete human के अंदर, अब फिर क्या होगा, फिर कोई infected मच्छर आएगा, एनाफिलिया mosquito मनिश्यों को काटेगा, तो वो ले लेगा, पहले उसने दिया था, अब वो ले लेगा, क्या ले लेगा, गेमetogony को अपने अंदर ले लेगा, फिर वो दूसरे, देखो, क्या होगा, कोई एक infected मच्छर था, वो आया, उसने मुझे काटा, तो मुझे malaria हो गया, अब कोई स्वस्थ मच्छर आया, एक जिसे malaria नहीं है, उ आपको मच्छर के अंदर cycle पड़ाऊँगा, किलियर हुआ, अब देखो, अब देखो, सेक्शल फेस, जो female ए, female एना फिलिया, मॉस्कीटो यानि मच्छर के अंदर चलेगी, देखो, मच्छर के अंदर क्या होता, this step is occurs in मॉस्कीटो, when मॉस्कीटो बाइट infected human, then it takes a gametogony, बो यह रहा gametogony, यह gametogony यह रहा मच्छर विचारा आया, इसने काटा तो gametogony को अंदर लिया, फिर अब मच्छर के अंदर, इस मच्छर के अंदर जो cycle चलेगी वो बताऊँगा आपको, पहले इसके screenshot लो फिर बताता हूं क्या होता मच्छर, ठीके, अब देखो, this gametogony convert into अ यह gametogony देखो, यह gametogony देखो, पहले फिर बताता हूं, जैसे मच्छर ने काटा तो मच्छर के अंदर यह cycle चलेगी, यह वाली, इसके अंदर जो macro gamet, यह micro gamet बने, gametogony था, वो micro gamet बने, micro gamet से macro, micro मतलब छोटा gamet, macro मतलब बड़ा gamet, यह बोलना चाहता हूं कुछ नही यह gametogony micro gamet में बदल जाते हैं, और यह micro gamet फिर से macro gamet में बदल जाते हैं, इसका भी एक screenshot ले लो फिर आगे बढ़ूँगा मैं, चीक हैं, अब macro gamet बना, अब क्या हुआ, this macro gamet starts the fertilization and former zygore, देखो diagram, पहले यह micro gamet था, micro gamet से आपका macro gamet बना, इस macro gamet ने fertilization की process चालू करी अ ने आप और क्या हो बन गया, zygote बन गया, ठीक है, fertilization की process sexual reproduction में ही होती है, तो यह sexual reproduction काई में चल रहा है, इसका female anafilia mosquito के अंदर, तो यह zygote बना, ठीक है, अब यह zygote ukinate में बदल जाता है, और ukinate develop होके फिर से sporozoid में बदल जाते हैं, देख लो यह लिखा हुआ है, यह micro gamet fertilization की किरिया करके, जाइगोट का निर्मान कर लेता है, ठीक है, अब इसके बाद क्या हुआ, मैंने फिर बोला है, कि अब यह जो जाइगोट बना है, यह ukinate में बदल जाता है, और यह ukinate फिर से, जो उसके मच्छर का, उसका स्टोमक में चले जाते हैं, और वहां से व hematogoni, एक बार इसको repeat करता हूँ, cycle पूरी, ठीक है, फिर से repeat कर रहा हूँ, पूरी cycle आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले क्या हुआ, आपकी जो anaphilia mosquito थे, जो infected थे, उसने मनुष्यों को काटा, इसने sporo joint को मनुष्यों के अंदर इंटर करा, वो liver के पास जाके, इसची joint में convert हो गया, इसची joint आगे चलके food गया, तो mirror joint बना लिया, mirror joint फिर मनुष्यों के blood circulation में आगया, blood circulation में आगया, उसने early tropho joint बनाया, late tropho joint बनाया, फिर isti joint बना लिया, isti joint फिर food गया, तो mirror joint निकलेंगे, फिर वो mirror joint फिर से दूसरी RBC को rapture करेंगे, पर ये कुछ mirror joint, gametogoni में convert हो male भी हो सकते है, female भी हो सकते है, फिर इन gametogoni को जब को infected मस्चर काटेगा, तो वो मच्छर उसको gametogoni को ले लेगा, ये जो gametogoni है, पहले microcite रहते है, फिर macrocite में बदलते है, फिर fertilization होता है, तो जाइगोड बना लेते है, जाइगोड के बाद उकाइनेट बन जाता है, उकाइनेट मच्छर के स्टमक में जाकर डेबलप होकर ये, इस पोरो जोईट में, I hope कि आपको ये साइकाल समझ में आई होगी, नहीं आई तो फिर से एक बार वीडियो देख लो, समझ में आ जाएगी, इसका एक स्क्रिंशोट ले लो, फिर में आगे बढ़ता हूँ यहा ठीक है, by preparing a smear, malaria parasite can diagnose under microscope, हमें microscope के अंदर, अगर मच्छर को देखना है, sorry, malaria parasite को देखना है, तो malaria parasite को हम easily देख सकते हैं, ठीक है, malaria parasite को smear बना कर microscope में देखा जा सकता है, ठीक है, there are two type of smear, दो तेरे की smear prepare करते हैं, हम लोग कौन कौन सी, दो प्रकार की smear होती है, एक तो होती है, आपकी thin smear, और एक होती है, ठीक smear, देखो diagram में, ये तो है thin, मतलब पतली smear, एक मोटी smear, दोनों तेरे की smear बना के हम लोग देख सकते, और इसको stain कर देंगे, हम लोग gym size stain से, और उसको microscope में study कर लेंगे, एक बार इसका भी screenshot ले लो, lab diagnosis में important भागे, ठीक है, इसके ब पता लगाने वाली method है, जिसे UPT test की कीट आती, urine pregnancy test की, एक ड्रोप urine डारा हो, pregnancy test कर लिया, इसी type से इसमें आता है, एक ड्रोप blood डालो, और पता कर लो, for the rapid diagnosis of malaria, rapid card method है, यूस बोलना चाहता है, जल्दी पता लगाने के लिए, rapid card method का इस्तमाल किया जाता है, इस तरह का rapid, ज यह है, इसमें जो pore है, इसके अंदर एक ड्रोप डालेंगे, जदी इन तीनों में positive आया, तो यहने की malaria positive है, C मतलब control यहने की negative है, ठीक है, अगर T2 में आया, T2 में आया यहने की malaria है, ठीक है, T1 में आया, T1 का भी malaria, T2 का है, इसकी 2 species है, एक तो आपने पढ़ा था, Falsy Pherum और एक malaria, ठीक है, दो species पढ़ी थी, दोनों species के लिए बताया गया है, दोनों positive है, मतलब T1 में भी आया, T2 में भी आया, और यदि एक में आता है, यहने की negative है, कोई भी reaction नहीं हुई है, और यदि कुछ इस तरह का दिखाए देता है, कि C में नी आया, T1 में आ गया, तो invalid है ठीक से card ही काम नी कर रहा है, T2 में आया, C में नी आया, तो invalid है, अगर इस type से आता है, तो ही आपका positive माना जाता है, यह invalid के form रहते है, screenshot लेलो, अच्छे से देख लीजिएगा आप ठीक है ठीक है ठीक है बढ़ाए नोट्स दीए आपको वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ठीक है चैनल एक बबार विजिट तो करके देखो सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे वहाँपे